कुरकुरे aloo bread roll खाना तो सभी को बहुत पसंद आते हैं, पर कभी-कभी घर में ब्रेड नहीं होती। आज हम बनाएँगे इन कुरकुरे bread roll को बिना ब्रेड से। जी हाँ, ये इतनी आसान और परफेक्ट रेसिपी है कि आपको इसे बनाने में मज़ा तो आएगा ही, खाने में और भी डबल मज़ा आने वाला है। सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे तीन से चार उबले हुए आलू। मैंने आलू को पहले बॉईल कर लिया, उसके बाद इसे कद्दूकस करा है। साथ ही इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, फ्रेश धनिया डाल दीजिए और स्वाद के अनुसार इसमें हरी मिर्च डालें। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, हरी मिर्च ज़रूर डालें। स्वाद के अनुसार इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अभी हम यहाँ पे इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक डाल दीजिए, साथ ही इसमें अमचूर पाउडर भी ज़रूर डालिए और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सबसे पहले हम aloo bread roll की स्टफिंग बना लेंगे। तो इस तरह से बहुत ही चटपटी और आसान सी हमारी ये रेसिपी है, जिसे आप कौन से सिटी से देख रहे हैं कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। तो हमारी स्टफिंग बन चुकी है, इसके हम छोटे-छोटे से सिलेंड्रिकल शेप के ये बॉल्स बना लेंगे। इस तरह से हमें अच्छे से बना के तैयार कर लीजिए ताकि हमारा काम आसान हो जाए। मेरे घर में ब्रेड रोल बहुत पसंद किया जाता है, इसीलिए मैं आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ। अब दूसरे पैन में हम डाल देंगे दो कप पानी और पानी डालने के बाद में हम इसे एक चम्मच नमक और साथ ही हम इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हम यहाँ पे हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें बॉईल आने देंगे। फ्लेम को आप यहाँ पे हाई पे कर देंगे फटाफट काम हो जाए। अभी हम इसमें एक कप सूजी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब तक हम इसे यहाँ पे पकाना है जब तक ये एक डो फॉर्म में ना आ जाए। ध्यान रखें इसमें लम्स नहीं पड़नी चाहिए। हमारा ये डो एकदम चिकना और स्मूथ होना चाहिए, तभी हमें एकदम परफेक्ट ब्रेड रोल मिलकर आएँगे। तो फ्रेंड्स आप बताएँ कमेंट्स में कि आपने जब भी यहाँ पे ब्रेड रोल बनाए हैं, खाए हैं, तो आपने ब्रेड का ही यूज़ किया है ना? तो इसीलिए हम यहाँ पे ब्रेड की जगह यहाँ पे सूजी का एक डो बना रहे हैं जो आपको ब्रेड से भी अच्छा टेस्ट टेक्सचर देगा और यकीन मानिए ऑयल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करेगा। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे लो फ्लेम पर सूजी को पका लिया। डो फॉर्म में आने के बाद में हम इसे एक बर्तन में निकाल देंगे और इसे हल्का सा ठंडा करेंगे, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। हल्का ठंडा होगा तो हमारी जो ब्रेड रोल बहुत अच्छे बनकर आते हैं। पानी से आप यहाँ पर दोनों हाथों को थोड़ा सा गीला कर लें, उससे ये बहुत ही स्मूथ और परफेक्टली बन के आते हैं। तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से हम स्टफिंग से थोड़ा बड़ा यहाँ पे सूजी का ये डो ले लेंगे, उसके बाद में इसे इस तरह से ओवल शेप में ही थोड़ा सा इसे स्प्रेड कर लेंगे। यहाँ पे आपको बेलन की किसी की भी ज़रूरत नहीं है। और साथ ही इसमें हम तैयार स्टफिंग की एक बॉल रख देंगे और इसे अच्छे से सब तरफ से कवर कर देंगे, सील कर देंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। और फ्रेंड्स आप इसे कब बनाना चाहेंगे, breakfast में, teatime snacks में, पार्टीज़ में या गेट टुगेदर्स में, वह भी हमें ज़रूर बताएँ। वैसे मेरे घर में तो ये aloo bread roll कभी भी दे दो, सब लोग बहुत ही मज़े से एंजॉय करके खाते हैं। और मैंने एयर फ्राई भी कर लेती हूँ डीप फ्राई की जगह, तो आप भी इस तरह से हेल्दी वे में इन्हें बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए कितना स्मूथ और सिल्क चिकना हमारा ये ब्रेड रोल बन के आ चुका है, जिसे हमने बिना ब्रेड से बनाया है।
तेल को हमने यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा गर्म कर लिया है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है क्योंकि हमें सूजी को अच्छे से पकाना है। और इस तरह से हम तीन से चार एक बार में bread roll को डाल देंगे और इन्हें अच्छे से कुरकुरा होने तक फ्राई करेंगे। डालते ही इमीडिएट टच ना करें, थोड़ा सा इन्हें फॉर्म होने दें, उसके बाद इन्हें फ्लिप करें और अच्छे से अलटते पलटते हुए इन्हें काफ़ी अच्छा गोल्डन कलर आने दें। इसका कलर एकदम परफेक्ट और खूबसूरत है, इसके लिए हमने इसमें हल्दी पाउडर और मिर्च डाली थी। इससे क्या होता है, सूजी में सीजनिंग भी हो जाती है, साथ ही कलर भी बहुत अच्छा देती है। तो आप देख रहे हैं कितने बढ़िया हमारे ये जो bread roll है कुक होके आ रहे हैं, फ्राई होके आ रहे हैं। तो इस तरह से इन bread roll को बनाकर आप मज़े से चटनी और केचप के साथ में एंजॉय कर सकते हैं, जो कि मेरे घर में सभी का बहुत ही फेवरेट है। तो बनाएं, खाएं और इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए हमें फॉलो ज़रूर करें फ्रेंड्स। हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को फॉलो सब्सक्राइब करें और जिन लोगों को इस तरह से घर के बने नाश्ते पसंद हैं उन्हें एंजॉय करें। वाह, इतना कुरकुरा और शानदार हमारा ये bread roll बना है। तो आप भी इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए हमारे साथ बने रहें। तो फ्रेंड्स, आपको और यदि कोई नए तरह के नाश्ते की ज़रूरत है और रेसिपी चाहिए तो हमें वह भी बताएं ताकि हम आपके लिए वह रेसिपी लाते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you.